बीते शनिवार को ग्वालियर के BHITARWAR में जो एक दर्दनाक घटना हुई थी, Armaan baghel का हत्या करने वाला आरोपी Jagannath को कल police ने दबोच लिया। दरअसल उस दिन जब Jagannath उस बच्चे की हत्या किया, उस, उस बच्ची का गला कुल्हाड़ी से काटकर उस कुल्हाड़ी को लेकर वो फरार हो गया था और लगभग 48 घंटों तक वो घर नहीं आया था। तो police को जब इस बारे में खबर लगी तो police उसकी छानबीन में लग गई और महज 48 घंटों के अंदर ही अंदर उस आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी इतने आसानी से हाथ में आने वाला नहीं था। वो गला काटने वाला दरिंदा हाथ में कुल्हाड़ी लेकर police को भी ललकार रहा था कि अगर तुम मेरे पास आओगे तो मैं इस कुल्हाड़ी से तुम्हारे सर पर भी वार कर दूंगा। लेकिन police ने बड़ी ही बहादुरी से उस आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। अभी मैं आपको वो वीडियो भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से वह आरोपी पकड़ा गया और police अपनी बहादुरी का प्रदर्शन करते हुए और अपने सूझबूझ का प्रदर्शन करते हुए किस तरीके से उस आरोपी को पकड़कर police थाने ले गई। आप वीडियो देखिए पूरा। आपने देखा कि किस तरीके से यह जघन्य अपराध करने वाला अपराधी जो Armaan baghel की हत्या कर दिया था, इस अपराधी को कल police किस तरीके से गिरफ्तार करके थाने ले गई। police जब उनके घर वालों से पूछती है कि आखिर उनकी कोई आपसी झगड़ा या रंजिश तो नहीं था पहले, तो उनके घर वाले बताते हैं कि नहीं, कुछ दिन पहले उनके घर से कुछ बकरियां चोरी हुई थी और उनके बकरियां चोरी होने पर वे खोजबीन करने वो बकरियां उनको नहीं मिली। फिर इसी तरीके से कुछ दिन बीत जाते हैं। इसके बाद Jagannath का एक छोटा लड़का था जो Armaan baghel के उम्र का था, तो दोनों बच्चे बकरियां साथ में चराया करते थे। तो एक दिन खेल खेल में Jagannath का लड़का उस Armaan baghel को बताता है कि दरअसल वो जो बकरियां चोरी हुई थी वो बकरियां उनके पिताजी ने ही चोरी की थी और चोरी करके उस बकरियों को उन्होंने बेच दिया था। अब जब इस बात की भनक उसके पिताजी Jagannath को लगती है तो उसे लगता है कि अब उसने जो चोरी की थी बकरियां उसे सबको पता लग जाएगा। तो वो चाहता है कि उस बच्चे को जो इसने बताया है वो जाकर अपने घर ना बता दे, इससे पहले उस बच्चे को ही मार दिया जाए। वो इस तरीके से कुछ प्लान बनाता है। फिर एक दिन वह अपने बच्चे की जगह पर खुद बकरी चराने के लिए जंगल में Armaan baghel के साथ जाता है।
और प्लान के मुताबिक वह उस बच्चे की हत्या कर देता है और ये बच्चा मर जाता है। पुलिस ने इसे गिरफ्तार करके धारा 302 के तहत मुकदमा दर्ज किया है। अब सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि धारा 302 क्या होता है। धारा 302 के तहत अगर कोई व्यक्ति किसी भी व्यक्ति की हत्या जानबूझकर करता है तो हत्या करने वाले व्यक्ति पर धारा 302 के तहत मुकदमा दर्ज किया जाता है। धारा 302 में आरोपी को आजीवन कारावास या कि फिर मृत्युदंड की सजा सुनाई जाती है। ऐसे दर्दनाक घटना को अंजाम देने वाले व्यक्ति पर इसी तरीके से सजा सुनाई जानी चाहिए। ये जघन्य अपराध करने वाला Jagannath ना कि सिर्फ Armaan baghel को मारा है, बल्कि इसने उस बच्चे को मारकर उस वंश के मानों को कुचल कर रख दिया। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। और मैं एक बार आपसे फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि कृपया आप सब यूनाइट हो जाओ। चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। आपने मुझे इतना समय दिया, थैंक यू सो मच।